यह देखे फ्रेंड्स हमारे यह 4 पीस बनकर बेलकूल त्यार है यह मेरा फ्रंट पीस और बैक साइड पीस है यह मेरी दोनों बाग जो है अब हम इसका उपर से हाई नाक वाला गला बनाएंगे उसके लिए हमारे इन मेरे 29 29 फंद हैं और दौनों फ्रंट और बैक पीस मेरे 38 38 फंद हैं हमारे ये फंदे जादा है हमें टोटल ये गला बनाने के लिए 112 फंदे चाहिए इसलिए हम पहले इन फंदों की गटाई करेंगे हम 6 फंदे फ्रंट पीस में से गटाएंगे 6 फंदे बैक पीस में से और 5 फंदे बाजू में से और 5 फंदे इस बाजू में से ऐसे करके पहले ह हम इसके यह फंदे गटा लेते हैं देखे सबसे पहले हम अपना यह वड़ा पीस लेंगे यह देखे फ्रेंड्स अब हम इसमें अपने फंदे गटाएंगे इसके लिए पहले हम तीन फंदे अपने ऐसे सीधे बुनेंगे यहाँ पर हम दो फंदों का एक करेंगे फिर हम चार फंदे सीधे बुनेंगे एक दो तीन चार चार फंदे सीधे बुनेंगे फिर दो फंदों का एक करेंगे फिर हम चार फंदे सीधे बुनेंगे दो तीन चार और दो फंदों का एक करेंगे फिर चार फंदे सिधे बुनेंगे, दो, तीन, और एक ये चार, फिर से दो फंदों का एक करेंगे, ऐसे ही हम चार फंदे सिधे बुनेंगे, तीन, और एक ये चार, और दो फंदों का एक करेंगे, फिर चार फंदे सिधे बुनेंगे, दो, तीन, चार, फिर दो फंदों का ए सिद्र करेंगे और लाश्ट में देखी मेरे 3 फंदे यहां पर बचे हैं इन्हें हम सिधा ही बुएंगे अब हम इसको ऐसे ही ठोड़ देंगे अब हम अपनी बाजी के फंदे गटाएंगे बाज्व के फंदे फ्रेंट्स देखिए इसमें हम 3 फंदे बुटेंगे देखे फ्रेंट्स जैसे मैंने ये फ्रंट पीस के फंदे अपने गटाए हैं ऐसे ही हम अपने बैक पीस के फंदे भी गटाएंगे तीन फंदे सीधे बुनेंगे फिर दो फंदों का एक फिर चार फंदे सीधे बुनेंगे दो फंदों का एक इसी तरह से गटाते हुए हम अपने दूसरे पीस के भी फ्रंट पीस और बैक पीस दुनों के हम सेम फंदे गटाएंगे अब हम बाजू के फंदे गटाएंगे बाजू के फंदे फ्रेंड्स हम पहले तीन फंदे सीधे बुनेंगे यह देखिए तीन फंदे सीधे बुन लिए अब दो फंदों का एक करेंगे फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे फिर दो फंदों का एक करेंगे फिर तीन फंदे सीधे दो फंदों का एक तीन फंदे सीधे दो तीन फिर दो फंदों का एक फिर तीन फंदे सीधा बनेंगे हैं फिर दो फंदों का एक या पिर तीन फंदे लास्ट में देखि के हमारा चार फंदे बच गे हैं यह हम सिथा ही हैं इप इसी तरीके से फ्रेंड्स हम अपने जो हमारा ये वाला पीस है इसमें भी हम इसी तरीके से अपने फंदे गटाएंगे जैसे हमने इस पीस में गटाए हैं ऐसे इसमें भी हम अपने बाजू में भी फंदे गटा लेंगे यह देखे फ्रेंट्स मैंने अपने चार रोपीस के फंदे गटा लिये हैं 32-32 फंदे मेरे दोनों बैक और फ्रेंट पीस में हैं और 24-24 फंदे मेरे बाज्यू में हैं और यह मेरे चार रोपीस बनकर बिल्कुल तियार है अब हम इसकी ज्वाइनिंग करेंगे यह देखे फ्रेंज मैने इस सिध्धी सलाई स्लाई में पने इस met div गट आए थे आब हमारे ओल्ट्व गिए उल्टी तरफ किस लंगे का नागा हैं control इसे त्रीके से फ्रेंच आपने का Monsieur इस लाही निकार लेंगे एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बनाते हुए यह सलाही कम्प्लीट करेंगे यह देखे फ्रेंट्स यह सलाही मैंने पूरी निकार लिया है और लाश्क में मेरा यहाँ पर सीधा फंदा बना है अब हम अपनी एक यह बाजू लेंगे पहले हम आपने में पेशोड़ा अबिया है उसमें अब हम इंहें दगाँ आगे करेंगे इह सीता फंदा बना था ग्र में एक फंदा उल्टा बनायेंगे इस त्री के से दागा हमार्दा पीछे आगे मिलुकेश है फिर दाग्वा रीजी करने इक फंदा उल्टा नाए यह बच्षात इस दागे को कट करके हम इस के साथ यहाँ पर जोईन कर देंगे तोड़ै टाइट से हाथ से हम इसको जोईन करेंगे और आगे हम अपना बुनेंगे इस दागे को यही पर छोड़ कर दागा पिछे sided for aanda lifesävák एक पंदा उल्टा त्पिर अगा 5 10 स arte इसी दरीके से फ्रैंस आम आपने चार पीस जोड़ाइए अब मैने बाजू जोड़ी है फिर मैं बैक पीस जोड़ाइँ फिर लाष्टवे बाजू जोड़ाइंगी ऐसी मैं अपने चार ह पीस जोड़ांच कर लिते हूं ये देखे फ्रेंस ये से लाई मैंने अपनी पूरी निकार ली है और चार रोपीज मैंने ये जुआइन कर दिये हैं एक फंदा सिद्धा एक फंदा उल्टा करते हैं मैंने ये बनाया है अब हम इसकी सिद्धी साइड आ गए हैं सिद्धी साइड से भी हम आपना ये बोडर बनाएंगे एक फंदा सिद्धा एक फंदा उल्टा इधर मेरा ये फंदा सिद्धा बना है लास्ट वाला इधर से मैं ये फंदा उल्टा बनाऊंगी यह देखिए इस तरीके से उल्टा बना फिर दागा पीछे एक फंदा सीधा दागा आगे एक फंदा उल्टा इसी तरीके से फ्रेंट्स में अपने ये पूरी सलाई भी निकाल लूँगी और ऐसे ही बनाते हुए एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा बनाते हुए फ्रेंट् इसकी लंबाई थोड़ी डाई इंच तक हम इसकी लंबाई बना लेते हैं यह देखे फ्रेंड्स हमने अपने यह गड़े की लंबाई इतनी बना ली हैं इसमें मैंने यह 20 सलाईयां निकाली हैं यह 20 सलाईयां फ्रेंड्स मैंने अपने यह 9 नंबर की सलाई से बनाई हैं से हलाएं बिल्कुल ऐसे बनाते हुए. यह यहां तक की लंबाई के लिए यह 20 सलाही निकाली हैं, जो मैंने 9 नमबर की लिए से बनाई है. इससे अगे 10 नमबर की सलाई लगा रही हूँ इस से अग्य लंबाई मैं 10 नंबर की सलाई से बनाऊंगी जितनी हमें ये गले की लंबाई चाहिए 10 नंबर की सलाई से आके बनाऊंगी यही वाला बोडर बनाते हुए एक सिदा एक उल्डा यह देखे फ्रेंट्स हमने अपने गले की लंबाई पूर इसके लिए 33 सलाइयां उपर निकाल दी है 34 सलाइय को मैं इदर से अपने यह फंडें करूगी इस में हमारे उल्टी साइड से यह फंदे बंद होएंगे इसलिए फ्रेंट्स अब हम इन फंदों को बंद करते हैं देखिए यह हमारा उल्टी साइड का पीस है इधर से उल्टा है और इधर से सिद्धा है यह सिद्धा पीस है यह उल्टा है फंदे हम उल्टी साइड से बंद करेंगे इसके फंडे लेंगे और 2 फंडो का एक करेंगे और इस फंडे को हम इसके उपर से ऐसे थोड़ा लूज करते हुए यहां पर हम इसको गटा देंगे फिर हम इस फंडे को दो फंदों का एक करेंगे और जो हमारा लूज फंदा है इसे हम इसके उपर से उतार देंगे इसी तरीके से फ्रेंड्स हम अपने ये सारे फंदें बंद करेंगे कि यह देखे फ्रेंट्स हमने अपने सारे फंदे बंद कर दी हैं हमने जो फंदा उतारना था हुशको थोड़े एक फंदा हमारा लूज करकर के हमने इसको यह बंद किया है इस से हमारे सिध्धी साइडिया आप लाश्ट का मेरा एक फंदा यहां पर यह बचा है इस फंदे को अब मैं इस दागे को थोड़ा लंबा करके मैंने यह तागा कट्टा है कि इसके अंदर से मैं इसको ऐसे निकालते हुए इस एक फंदे को भी यहां पर बंद कर दूए अब देखे फ्रेंड्स हम इसकी सिलाई करेंगे यह हमारा सिधी तरफ का पाट है हम सिधी तरफ से यह अपने गले को ऐसे इदर से मोडेंगे और जो हमने उपर यह तागा लंबा गाटा था इसमें हमने सुई डाल ली है सु हमखि लेते हुए हम देखे यहां से हम सिलाई करेंगे सब से पहले हम जो हमारा इधर की साइड दागा है इधर वाले पार्ट में से एक बंदा हम स्टार्टिंग यह से लेंगे और इसके अंदर से सुई निकाल लेंगे इस तरीके से इन दोनों को आपस में हम बिल्कुल इक्वल बंद करेंगे यहाँ पर दो तेन बार हम यहाँ से इसको पक्का कर देंगे ताकि यहाँ पर लूज ना होए दो बार मैं ने इसमें से यह कर दिया है और हमारी चेन बिल्कुल आपस में इधर से यह मिल गई है ऐसे आप हम एक फंदा इधर से लेंगे और एक फंदा हम दूसरी साइड से लेंगे दोनों साइड से एक फंदा लेते हैं हम इसको यहाँ पर सिलाई करेंगे फिर दुबारा से हम निचे से एक फंदा लेंगे और एक फंदा दूसरी तरफ से लेंगे ऐसे हम करते हुए इसकी यहा बिल्कुल सिलाई हमारे यहां पर दिखाई नहीं दे रही है इसी तरीके से हम यह सिलाई अपने निचे तक की करेंगे जैसे के हमने एक फंदा यह इधर से लिया और एक फंदा ही हम अपना दूसरी तरफ से लेंगे बिल्कुल उसकी सीध में दोनों को साइड से एक ही तरह से प्रफंदा हंने उठाना है से टीकिए है हम यह सिलाइए अपनी पूरी करेंगे यह देखे फ्रेंज हमने अपने गले की सलाइऑ कर दी है अब हम ने इसके द्वारीं करेंगे इसके लिए देखिए त estimates को पहले निच्चे की साइब हम य early जाएंगे इसको ऐसे निच्चे ले जाकर और जो हमारे यह मोटे वड़े पाइट हैं एक बाज्चु का और एक हमारा बैक पीस का या फ्रट पीस का ऐसे हम लेंगे यहां से हम इन दोनों के जहां से हमने गटाई की है वहां से इसको हम ऐसे पकड़ते हुए बराबर बिल्कुल और यहां से हम इसकी सिलाई करेंगे बिल्कुल बराबर हम इनको पकड़ेंगे जो हमने यह तीन फंदे यहां पर गटाई थे इनको आपस में ऐसे पकड़े और बराबर-बराबर इनकी सलाई हम यहाँ पर करेंगे बिल्कुल इस तरीके से लेंगे और एक एक फंदा हम दोनों साइड से हैं ऐसे एक एक फंदा लेंगे और इसके सलाई हम इस तरीके से सलाए सुविकरी को पहले, हम नि यह सुविả यहाँ पर डाली, एक एक फंदी के अंदर से, फिर एक एक फंदे से हम अग्रे की साइग से लेकर आएंगी, फिर दुबारा से हम इस दाкое की पिछे बड़े पार्ट में से सुविकरी आखेRan ca, एक फंदाग के हम इ और आगे एक फंदा छोड़के हम यह सोई देखा लें फिल दुबारा से हम ऐसे ही इसको सिल लेंगे इसी तरीके से हम अपने इधर की भी सिलाई कर लेंगे और जो हमारे यह पार्ट है इधर वड़े पार्ट की भी करेंगे और इधर वड़े पार्ट की भी चार पार्ट हमा भाद में हम नीचゃे की सिलाइड में करेंगे पर हम अपनी ये सिलाई यह देखिए friends हमने अपनी चारो पाट आपसमें जोइन कर लिए है इधर से हमने इधर से भी इधर से भी और हिदर से जो्ब्रणों फेस की हमारी ये रापससमें सिलाई हो गई हग अभम इसकी सिलाई करेंगे बाजू की बाजू की सिलाई करेंगे ऐसे मोरते हुए फ्रेंस यह देखिए हम यहां से सिलाई करते हुए बाजू से और इसकी एक पीस आपस में ऐसे यहां से हम निच्चे तक कि इसकी पूरी सिलाई करेंगे ऐसे हम इसकी दूसरी तरब से भी सिलाई करेंग यह देखिए फ्रेंड्स हमने इसकी सिलाई कर ली है इसकी सिलाई करने के बाद फ्रेंड्स मेरी जर्सिया ऐसे दिखाई देती है थैंक्यू फ्रेंड्स